हेलो दोस्तों, आज हम सीखने वाले हैं थ्री फेज़ इंडक्शन मोटर का कनेक्शन किस तरह से किया जाता है। कोई भी थ्री फेज़ मोटर हो, तीन एच पी, चार एच पी, पाँच एच पी, सिक्स एच पी, साढ़े सात एच पी, दस एच पी, आप जी इस वीडियो में जिस तरह से कनेक्शन मैं आपको बताऊंगा उस तरह से आप जो है थ्री फेज़ का कनेक्शन किसी भी मोटर में कर सकते हो। हम तीन प्रकार का कनेक्शन आपको इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। इस मोटर का फुल रिवाइंडिंग का वीडियो मेरे चैनल में ऑलरेडी डाल दिया है। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी फुल वाइंडिंग वीडियो का, आप देख सकते हो। तो उस वीडियो में भी मैंने कनेक्शन दिखाया था, लेकिन बहुत सारे भाई ने पूरा वीडियो नहीं देखा, इसलिए इस वीडियो में सिर्फ कनेक्शन आपको प्रैक्टिकल और डायग्राम दोनों ही तरह से दिखाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूँ, डायग्राम से ही हम स्टार्ट करेंगे और उसके बाद आपको प्रैक्टिकल कनेक्शन करके बताने वाले हैं। सो वीडियो को पूरा देखिए। इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी भी थ्री फेज मोटर का कनेक्शन कर सकते हो।
आप इसका जो कनेक्शन है इस डायग्राम के मदद से समझने वाले हैं, three phase induction motor coil connection. तो डायग्राम से आपको समझने में सबसे आसानी होगी, उसके बाद प्रैक्टिकल करके भी दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पे हमने कुछ कॉइल जो है ड्रॉ किया है, आप देख सकते हो। यहाँ पे इसमें टोटल जो कॉइल है वो नंबरिंग हमने कर दिया है यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, टोटल बारह सेट हमारा मोटर में था। तो हमने बारह सेट यहाँ पे ड्राइंग किया है और हर एक सेट में जो है दो लीड निकल के आती है, एक inner wire left hand side और एक आउटर वायर जो राइट हैंड साइड हमने लीड छोड़ा था। सभी कॉइल का सेट का यही सिस्टम है, left hand side inner wire और right hand side outer wire. अब क्या है कि आप कनेक्शन कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम मान लो कि फर्स्ट कॉइल से स्टार्ट कर रहे हैं और इसका इनर वायर जो है इसका एक लीड हमने यहाँ पे छोड़ दिया। इसका नाम आप ए वन देख सकते हो और ये टू देख सकते हो, या फिर इसका नाम आप दे सकते हो you one you to, इस तरह से नाम इसका दे सकते हो। कोई भी नाम इसमें देख सकते हो आप लीड में पहचानने के लिए। तो हमने इसमें नाम दे दिया दोस्तों you one. अब इसका जो दूसरा वायर है आउटर वायर, उसको हमको किसी और कॉइल के साथ जोड़ना है। तो कहाँ से जोड़ेंगे, देखिए एक नंबर के बाद दो और तीन सेट छोड़ देंगे और चार नंबर सेट में हम इसका जो इनर वायर है और आउटर वायर है इसमें से जो आउटर वायर वाला लीड है इसके साथ जोड़ देंगे। यानी आउटर वायर से दोस्तों आउटर वायर कनेक्ट होगी इस तरह से। देखिए बीच में दो सेट छोड़ के, एक के बाद दो और तीन सेट छोड़ दिया हमने और चार नंबर सेट के आउटर वायर के साथ इसको ज्वाइन कर दिया। दो सेट आपको छोड़ के जो है कनेक्शन करना होगा, सभी इस तरह से कनेक्शन होगी। अब चार नंबर का इनर वायर का लीड हम कनेक्शन करेंगे, पाँच और छः को छोड़ के सात नंबर में आएंगे और इसका जो इनर वायर का लीड है सात नंबर का उसके साथ इसको कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ से लेते हैं चार नंबर का इनर वायर और सात नंबर में चले जाएंगे दो सेट छोड़ के। उसके बाद देखिए आठ और नौ सेट छोड़ के हम दस नंबर सेट में आएंगे। सात नंबर का जो आउटर वायर वाला लीड है इसको हम दस नंबर का आउटर वायर के साथ जोड़ देंगे इस तरह से। तो यहाँ से दोस्तों हमारा एक पोल कंप्लीट हो चुकी है और इसके बाद दस नंबर का जो इनर वाला लीड है इसको हम एक लीड के रूप में छोड़ देंगे और इसका नाम दे देंगे हम you to.
ये देखिए हो गया। आपको सिर्फ ये ध्यान रखनी है कि हमें जो सेट एक के बाद दो सेट छोड़ छोड़ के कनेक्शन करना पड़ेगा, बीच में दो सेट छोड़ छोड़ के हमको कनेक्शन करना पड़ेगा और इसी तरह से सभी कनेक्शन होता रहेगी। इस तरह से हम कनेक्शन करते जाएंगे। तो इस साइड से हम स्टार्ट किया तो इस साइड से ही करेंगे। अब दो नंबर सेट का जो है इनर वाला लीड है इसको हम छोड़ देंगे लीड के रूप में इस तरह से, और इस लीड का हम नाम दे देंगे दोस्तों we one. इस तरह से देखिए यह हो गया we one इसका। और इसके बाद जो इसका आउटर वायर है वो हम तीन और चार नंबर सेट छोड़ देंगे और पाँच नंबर सेट की जो आउटर वायर का लीड है उसके साथ जाएंगे। सिर्फ आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि दो सेट गैप रहेगी बीच में। पाँच के बाद छः और सात छोड़ के आठ में जाएंगे और इसका इनर टू इनर ज्वाइंट कर देंगे। ये चलिए हो गया। अब आठ के बाद नौ और दस नंबर छोड़ के ग्यारह में आएंगे और यहाँ पे आउटर टू आउटर लगा देंगे कनेक्शन। बहुत ही इजी कनेक्शन है, ये देखिए हो चुकी है। अब ग्यारह नंबर का जो इनर वायर लीड है इसे हम एक लीड के रूप में बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए हो गया। इसका नाम दे देंगे हम we to. चलिए ये भी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, तीसरा सेट में जाएंगे। इसका भी दो वायर है तो इनर वायर का लीड हम लेंगे और इसका नाम दे देंगे हम डब्लू वन। ये हो गया। अब इसका जो आउटर वायर है उसको लेना है, चार और पाँच को छोड़ के छः नंबर सेट सेट में आ जाना है और इसके आउटर के साथ आउटर ज्वाइंट कर देना है। और ये हो गया। उसके बाद चलिए छः के बाद सात और आठ को छोड़ के नौ नंबर में आ जाना है और इसे हम इनर टू इनर ज्वाइन कर देंगे। ये भी हमारा हो चुकी है। अब नौ नंबर के बाद दोस्तों आएंगे हम, देखिए दस और ग्यारह सेट छोड़ के बारह नंबर सेट में आएंगे। तो यहाँ पे हम लगा देंगे outer wire to outer wire, यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। ये देखिए हो गया कंप्लीट। तो कनेक्शन यहाँ पे हो चुकी है। अब ग्यारह बारह नंबर का जो इनर वायर का लीड है इसको हम लीड के रूप में बाहर निकाल लेते हैं और इस लीड को हम नाम देंगे डब्लू टू। ये चलिए हो गया। तो अभी कनेक्शन जो है हमारा कंप्लीट हो चुकी है। लीड निकालना, यहाँ पे हो गया you one, यहाँ पे हो गया you to, यहाँ पे डब्लू we one या we to और इसके बाद यहाँ पे हो गया डब्लू वन और इस साइड हो गया डब्लू टू।
तो दोस्तों यहाँ पे you one के साथ you to का कनेक्शन है, we one के साथ we to का और डब्ल्यू वन के साथ डब्ल्यू टू का क्वांटिटी आएगी। अब मान लो कि यहाँ पे हमको कनेक्शन करना है जो केबल, आप दो केबल लगाना चाहते हो तो केबल में होती है क्या, तीन कलर, रेड येलो ब्लू। तो इसमें जो कनेक्शन आप तीन तरह से कर सकते हो, तो हम आपको एक एक कनेक्शन बता देते हैं। पहला कनेक्शन जो रहेगी वो स्टार डेल्टा आप इसमें लगा सकते हो, स्टार डेल्टा कनेक्शन। तो मान लो कि पहला केबल का आप अपने you one में लगा दी, तो दूसरा केबल का आपको जो है you to में जो है ना उसमें भी सेम कलर लगाना पड़ेगा। मान लो कि यहाँ पे हमने you one पे रेड कलर लगाया है, तो दूसरा केबल का भी जो है you to में रेड कलर ही लगाएंगे। तो इसमें इसका स्टार डेल्टा कनेक्शन होगी, यानी दो केबल अगर आप बाहर निकालना चाहते हो तो इस तरह से कनेक्शन करना पड़ेगा। अब यू वाई का हम लगा देंगे we one में एक केबल का, तो दूसरा केबल का हमको लगाना पड़ेगा we to में भी येलो कलर का लगाना पड़ेगा। अब आ, पहला केबल का मान लो जो आ, ब्लू कलर का वायर है उसको हम लगाते हैं डब्लू वन में, तो दूसरा केबल का भी जो ब्लू वाला वायर है उसको भी हम लगा देंगे कहाँ पे, डब्लू टू में लगाएंगे, यानी सेम टू सेम कलर हम लगाएंगे जिसके साथ इसका क्वांटिटी आएगी उसमें। इस तरह से आप जो है स्टार और डेल्टा कनेक्शन कर सकते हो। देखिए ये हो गया स्टार कनेक्शन। अगर दो केबल आप निकालते हो तो आप बाहर से ही इसको स्टार में चला सकते हो, आप चला सकते हो डेल्टा में, जब जो मन करे आप चला सकते हो जब इसका ज़रूरत पड़ेगी। तो दो केबल आपको इस तरह से निकालना पड़ेगा, तभी जाके आप स्टार डेल्टा कनेक्शन कर पाओगे। तो ये हो गया दोस्तों हमारा स्टार डेल्टा कनेक्शन। ठीक है, ये तो पहला हो चुकी है, लेकिन इसको हम जो है मोटर के साथ अप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि इस मोटर में ये कनेक्शन नहीं था। अगर ज़रूरत है तो इस तरह कनेक्शन कर सकते हो। अब इसको हम मोच देते हैं यहाँ पे। अब चलिए हम दूसरा नंबर कनेक्शन आपको करके दिखाते हैं, जो होगी दोस्तों स्टार कनेक्शन। तो स्टार कनेक्शन कैसे कर सकते हैं, देखिए मान लो आप कनेक्शन कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मान लो कि यहाँ पे ई वन you to का हमने एक लीड ले लिया और we to को छोड़ दिया, ठीक है। उसके बाद डब्ल्यू टू को हमने ले लिया और ई वन को यहाँ पे छोड़ दिया। उसके बाद यहाँ पे आ जाती है you we one, इसको हमने ले लिया और डब्ल्यू वन को यहाँ पे छोड़ दिया। तो यहाँ पे तीन लीड हमने ले लिया, एक के बाद एक, एक के बाद एक, और यहाँ पे देखिए एक केबल हमको सिर्फ ज्वाइन करना है। तो यहाँ पे जो we to है और you one है और डब्ल्यू वन है, इस तीनों लीड को हमको ज्वाइन कर देना है एक साथ, और बाकी जो तीन लीड रह जाती है we one, you one और you to, इसको हम जो है लीड के रूप में बाहर निकाल देना है और उसमें हम जो है पावर सप्लाई दे सकते हैं। तो देखिए मान लो कि ये केबल है, इसको हम यहाँ पे लगा देंगे। इसका रेड येलो ब्लू आप कहीं पे भी कहीं पे लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस तरह से हम कनेक्ट कर दिया। तो ये हो गया दोस्तों हमारा क्या है कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। इसको हम बोलते हैं स्टार कनेक्शन, ठीक है। लेकिन ये भी कनेक्शन दोस्तों हम जो है नहीं करेंगे, ये छोटे मोटर में किया जाता है। तो क्या है कि हम ये भी कनेक्शन नहीं अप्लाई करेंगे, ठीक है। हम जो है दूसरा कनेक्शन लगाएंगे। अब चलिए इसको हम मिटा देंगे और अब तीसरा कनेक्शन की तरफ जाते हैं।
अब तीसरा कनेक्शन जो है कि दोस्तों हमारा डेल्टा कनेक्शन करना पड़ेगा। तो आप लीड में से कहीं से भी कनेक्शन स्टार्ट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप we one से कर सकते हो और you to कहीं से ही स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे मान लो कि हमने यहाँ पे जो है यहाँ से स्टार्ट कर देते हैं, डब्ल्यू वन और we one को एक साथ यहाँ पे जोड़ देंगे और यहाँ पे एक लीड निकाल लेंगे और इसको जो है सीधा हम मोटर से बाहर निकाल लेंगे। तो मान लो कि हमारा तीन वायर है, इसको आप कलर वायर भी लगा सकते हो और एक ही कलर का भी चाहो तो एक ही कलर का भी लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सीधा हमने एक पावर सप्लाई इसमें दे देंगे एक फेज, उसके बाद डब्ल्यू टू और you one को एक साथ जोड़ देंगे और इससे एक लीड निकाल के ले आएंगे, तो इसमें एक हम दूसरा पावर सप्लाई जोड़ देंगे। उसके बाद we to और you to को एक साथ जोड़ देंगे और इसमें हम एक पावर सप्लाई जोड़ देंगे, तो डायरेक्ट फोर फोर्टी वोल्ट इसमें चला जाएगी। तो दोस्तों ये कनेक्शन अभी कंप्लीट हो चुकी है और यही इसी को हम अप्लाई करेंगे प्रैक्टिकल में भी। यही इसमें इसको हम बोलते हैं डेल्टा कनेक्शन। तो यही हो गया दोस्तों हमारा डेल्टा कनेक्शन और इसको मोटर में हम अप्लाई करेंगे। यही कनेक्शन मोटर के अंदर था, तो इसको आप स्क्रीनशॉट मार लीजिए और यही कनेक्शन आपको मोटर में भी करना पड़ेगा। अब मान लो कि मोटर के जब रोटेशन है वो चेंज करना है, जब मोटर को आप फिटिंग करने देखते हो उल्टा सीधा घूम रहा है, तो आप वो कैसे सॉल्व करेंगे? तो करने की कोई चिंता की कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए इसमें जो फेज हम देते हैं पावर सप्लाई, इसमें से किसी भी दो फेज को आप जो है उल्टा सीधा कर देंगे, यानी एक्सचेंज कर देंगे। मान लो कि यहाँ से हम कर देते हैं, ठीक है, इस फेज को यहाँ पे लगा देंगे और इस फेज को हम यहाँ पे लगा देंगे। इससे क्या होगी, मोटर की जो रोटेशन है वो चेंज हो जाती है, यानी इससे आप मोटर को उल्टा सीधा घुमा सकते हो। तो ये भी जानना ज़रूरी था, कभी कभी जो है उल्टा सीधा भी मोटर घूमता है। तो बेसिकली यही था इसका डायग्राम कनेक्शन। I hope कि आपका इसका डायग्राम आपको अच्छा लगा है। तो इसका अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को अभी लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है। तो चलिए अब हम प्रैक्टिकल करके भी दिखाएंगे। डायग्राम में तो हो चुकी है, I hope कि आपको डायग्राम अच्छे से समझ में आ चुकी है। तो यहाँ पे भी देखिए हमारा एक एक सेट का दो दो करके लीड निकल के आ चुकी है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और एक ग्यारह और बारह, टोटल बारह लीड यहाँ पे बारह सेट का दो दो करके ट्वेंटी फोर लीड निकल के आया है। अब इसे हमको कनेक्शन करना है। कनेक्शन कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप चार नंबर सेट से, पाँच नंबर सेट से कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हम एक नंबर सेट से स्टार्ट करेंगे ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो अब इसको हम यहाँ से इसको खोल लेते हैं, देखिए इस तरह से। अब इसका दो साइड है, तो दो साइड में से ये वाला तो है इनर वायर, जैसे चिरकुट में यहाँ पर लिखा है, जैसे कि आपने पहले ही बताया कि समझने में आसानी होगी, और इसका आउटर वायर। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, जैसे डायग्राम में आपने देखा, जो एक नंबर लीड का इनर वायर है इसको हम लीड के रूप में छोड़ देंगे, इसको लीड लीड के रूप में छोड़ देते हैं। आप इस लीड का आप किसी भी नाम दे सकते हो, ई वन या ये वन, कोई भी नाम दे सकते हो। तो हम इसको चिरकुट को उठा देते हैं और इस लीड को हम यहाँ पे नाम लगा देते हैं you one, इस तरह से एक मार्क कर देते हैं।
ठीक है। अब इस एक नंबर सेट का ये वाला हमारा आउटर वायर है, तो हम दो नंबर सेट और तीन नंबर सेट को छोड़ देंगे, यानी दो सेट गैप रहेगी। उसके बाद चार नंबर सेट में हम चले जाएंगे। तो पहला सेट का हमारा हो गया एक से चार सेट के साथ कनेक्शन, दो और तीन को छोड़ के। तो चार नंबर सेट का ये वाला इनर वायर है और इसका आउटर वायर है। तो हमको जो एक नंबर सेट का जो आउटर वायर वाला लीड है ना, ये वाला, इसको हमको चार नंबर का जो आउटर वाला लीड है उसके साथ जोड़ देना है। यानी आउटर से आउटर कनेक्शन होगी और इनर से इनर वायर कनेक्शन होते होते जाएगी। सिर्फ बीच में आपको दो सेट का गैप रहेगा। तो ये हो गया। अब ये चार नंबर सेट का दोस्तों इनर वायर है। अब हम पाँच नंबर और छः नंबर सेट को छोड़ देंगे और सात नंबर सेट की ओर चले जाएंगे। इसको हम लेंगे और इसका भी दो वायर है, इसे हम ओपन कर लेते हैं यहाँ से। आप देखिए यहाँ से इनर टू इनर हम ज्वाइन कर देंगे इस तरह से। ये हो गया। अब इसका जो आउटर वायर वाला लीड है सात नंबर का, इसको लेते हैं और देखिए ये आठ नंबर सेट और यहाँ पे ये नौ नंबर सेट, इन दोनों सेट को छोड़ देंगे और दस नंबर सेट में हम चले जाएंगे। यानी seven to eight, seven to ten set में अब कनेक्शन होगी। तो इसको जो है आउटर वायर से आउटर वायर हम कनेक्शन कर देते हैं इस तरह से। देखिए हो गया। आप देखिए ये दस नंबर का इनर वायर वाला लीड है, तो इसको हम नाम दे देंगे you to. देखिए हो चुकी है, ये हो गया you to और ये हो गया you one. तो एक सेट यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे जितने भी हमने जॉइंट किया है इसको अच्छे से प्रॉपरली तरीके से जॉइंट कर देंगे, बिल्कुल परमानेंटली। तो इन जॉइंट को दोस्तों हम अच्छे से फिनिशिंग करके लगा देते हैं। तो एक जॉइंट हम आपको करके दिखाते हैं, बाकी सभी जॉइंट आपको इसी तरह से फिनिशिंग कर देना है। सबसे पहले तो इसका इंसुलेशन निकाल दीजिए इस तरह से, और इन जॉइंट को अब आपस में हम लगाएंगे। उससे पहले यहाँ पे एक तीन नंबर का स्लीपिंग ट्यूब डाल दिया और इसको इस तरह से मोड़ के जॉइन कर देते हैं। अच्छे से जॉइन करना है, लूज नहीं होना चाहिए। और इसको बाद इसको आप सोल्डरिंग कर लीजिए या स्पॉट वेल्डिंग कर लीजिए, लेकिन अच्छे से जॉइंट होना चाहिए। इसके बाद इसके ऊपर हम इस तरह से आठा वाला कॉटन टेप लगा रहे हैं और इसको हम इस तरह से कवर कर देंगे। इस तरह से हमने एक यहाँ पे और यहाँ पे दो और यहाँ पे तीन, टोटल तीन जॉइंट था पहला सेट का, तो हमने कंप्लीट कर दिया है। इस तरह से सभी जॉइंट को आपको जो है कनेक्ट करना है और हम इस तरह से कनेक्शन करते करते जाएंगे। अब दो नंबर सेट में आते हैं, तो दो नंबर सेट को भी हम ओपन कर लेते हैं यहाँ से।
ये देखिए ओपन कर दिया है। ये इसका इनर वाला वायर है, तो इसको हम भी एक नाम दे देते हैं। इसको नाम दे दिया हमने we one, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे दो के बाद जो है तीन नंबर और चार नंबर सेट छोड़ के हम पाँच नंबर सेट में जाएंगे। तीन और चार सेट छोड़ के पाँच नंबर सेट में जाएंगे। दो सेट का गैप रहेगी जैसे कि आपको पहले ही बताया है। और इसका जो है आउटर वायर हम पाँच नंबर के सेट के आउटर वायर के साथ इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। और इसके बाद पाँच नंबर वाला जो इनर वायर है पाँच नंबर सेट का, इसको हम क्या करेंगे, छः नंबर और सात नंबर छोड़ के दोस्तों आठ नंबर सेट में चले जाएंगे। ये वाला है आठ नंबर सेट, इसका भी दो लीड होती है। तो हम क्या करेंगे, इनर वायर से इनर वायर यहाँ पे ज्वाइन कर देते हैं। और ये देखिए ये हो गया कंप्लीट। अब आठ नंबर का ये वाला आउटर वायर है, नौ और दस को छोड़ के हम ग्यारह नंबर सेट में जाएंगे इस तरह से, और आउटर से आउटर हम ज्वाइन कर देंगे। अब देखिए ग्यारह नंबर सेट का ये वाला इनर वायर रह जाती है, इसको हम एक नाम दे देंगे यहाँ पे we to. देखिए हो गया कंप्लीट। यहाँ पे V E one U two और यहाँ पे देखिए we to और we one, total चार लीड अभी तक निकल चुकी है। अब तीन नंबर सेट से हम कनेक्शन शुरू करेंगे। इसको भी ओपन कर देते हैं और तीन नंबर सेट की जो इनर वायर है इसको हम नाम देते हैं कि डब्लू वन इस तरह से। और इसका जो लीड है आउटर वाला, हम क्या करेंगे, चार और पाँच को छोड़ के छः नंबर सेट में जाएंगे और छः नंबर के आउटर वायर के साथ इसको ज्वाइन कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। इसके बाद हम इसको क्या करेंगे, छः नंबर का जो इनर वाला लीड है उसको लेंगे और सात आठ को छोड़ के नौ नंबर में जाएंगे। इस नौ नंबर सेट में जो इनर वायर है, इनर टू इनर हम यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। ये देखिए हो चुकी है। अब नौ नंबर के बाद दोस्तों दस और ग्यारह को छोड़ के हम बारह नंबर सेट में जाएंगे। इसको ओपन कर लेते हैं यहाँ पे और यहाँ पे आउटर से आउटर हम ज्वाइन कर देंगे और ये हो गया कंप्लीट। अब इसमें जो बारह नंबर का इनर वाला लीड है इसमें हम नाम दे देंगे डब्लू टू। ये देखिए अब यहाँ पे पूरा कनेक्शन हमारा कंप्लीट हो चुकी है और टोटल छः लीड यहाँ पे निकल के आ चुकी है। आप देख सकते हो बहुत अच्छे से। अब इसको हम फिनिशिंग कर देते हैं।
Uh, yeah. Bring you up.
फाइनली सब कुछ कंप्लीट हो चुकी है। आप यहाँ पे देख सकते हो टोटल छः लीड निकल के आया है। इसमें से ये वाला हमारा तीन लीड इस साइड आया है और तीन लीड यहाँ पे निकल चुकी है इस साइड में। यहाँ पे ये वाला है ई वन फास्ट लीड, उसके बाद यह वाला है you to fast lead निकालने का सेट है। उसके बाद यहाँ पे we one निकाले, उसके बाद we to निकाला, उसके बाद लास्ट में निकाला डब्लू वन और ये डब्लू टू। इनका जो है आपस में कनेक्शन है, कॉन्टिन्यूटी आपको मिलेगी। हम आपको चेक करके भी दिखा देते हैं। ये हमने डिजिटल मीटर ले लिया है, इसको बाजार पॉइंट पर सेट कर देना है। अब हम you one पे पकड़ते हैं और इसके बाद जाती है you to में। तो यहाँ पे देखिए इसका साथ इसका कंटिन्यूटी देखने को मिलेगी जो ट्वेंटी एट ओम्स यहाँ पे दिखा रहा है। आप बाकी किसी भी सोलर के साथ आपको इसका कंटिन्यूटी नहीं देखने को मिलेगी। देखिए इसमें आपको इस तरह चेक कर लेना है एक बार करके। इसके बाद आती है हमने we to में और we to के बाद आती है we one में। तो इसके साथ इसका कंटिन्यूटी आपको देखने को मिल रहा है। इसमें भी आपको सेम ओम्स देखने को मिलेगी और आपस में आपको किसी भी स्लॉट के साथ इसका कंटिन्यूटी देखने को नहीं मिलेगी। देखिए तो इससे आप इसका कनेक्शन अच्छे से टेस्ट कर सकते हो। उसके बाद डब्लू वन डब्लू टू के साथ आपको मिलेगी कनेक्शन। देखिए इसमें भी ट्वेंटी एट ओम्स आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों इसका जो कनेक्शन है बिल्कुल हमारा जो है अच्छे से हो चुकी है। इससे इस तरह से आप कनेक्शन चेकआउट कर सकते हो और बिल्कुल सही तरीके से कंप्लीट हो गया कनेक्शन। आप दोस्तों यहाँ पे तीन तरह का कनेक्शन आप कर सकते हो, निकाल सकते हो, जैसे कि अपने डायग्राम में आपको दिखाया है, स्टार डेल्टा, डेल्टा और स्टार कनेक्शन कर सकते हो। तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं जो है स्टार कनेक्शन कैसे करते हैं। जैसे कि you to है, इसको हम छोड़ देते हैं और we to को ले लेते हैं। उसके बाद डब्ल्यू टू को छोड़ देते हैं और ई वन को ले लेते हैं। उसके बाद we one को छोड़ देते हैं और डब्ल्यू वन को ले लेते हैं। इन तीनों लीड को आप जो है एक साथ ज्वाइन कर सकते हो या फिर इसको ही आप बाहर निकाल सकते हो केबल के साथ, या फिर इसको ज्वाइन करके यहाँ पे रख दे सकते हो। ठीक है, बाकी जो यहाँ पे तीन लीड आपको नीचे देख रहे हैं मिल रहे we one W one, इन तीन को लीड आपको केबल के साथ बाहर निकाल लेना है और इसमें पावर सप्लाई देंगे। तो ये हो जाएगी दोस्तों हमारा स्टार कनेक्शन। ठीक है, इसके बाद आती है दोस्तों हमारा जो है स्टार डेल्टा कनेक्शन। जैसे कि ई वन के साथ you to का तो दो केबल का एक ही कलर का वायर आपको लगाना है, रेड टू रेड लगा देना है। इसके बाद we one के साथ we to दो केबल का एक ही कलर लगाना है। उसके बाद डब्लू वन के साथ डब्लू टू दो केबल का एक ही कलर लगाना है। जो स्टार डेल्टा कनेक्शन में आपको दो केबल यूज़ करनी होती है, इससे आप बाहर निकाल के जो है स्टार डेल्टा कनेक्शन कर सकते हो दो केबल लगा के। अब मेनली हम करेंगे यहाँ पे डेल्टा कनेक्शन, जैसे कि डब्लू वन और we one को एक साथ जोड़ देते हैं यहाँ पे। इसके बाद डब्लू टू और ई वन को एक साथ यहाँ पे जोड़ देंगे।
इसकी बात आती है यहाँ पे we to और you to को हम एक साथ यहाँ पे जोड़ देंगे। अब यही कनेक्शन हम यूज़ करेंगे इस मोटर के लिए। तो यहाँ पे आपको तीन लीड जो है निकाल लेना है। ये हो गया दोस्तों हमारा डेल्टा कनेक्शन। इसका भी कंटिन्यूटी आप देख सकते हो यहाँ पे ट्वेंटी वन ओम्स के आसपास आएगी। देखिए सभी में आपको सभी सेम कंटिन्यूटी आपको देखने को मिलेगी। तो ये हो गया दोस्तों हमारा जो है डेल्टा कनेक्शन और इस मोटर में ही कनेक्शन था। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे फोर एम एम का कॉपर वगैरह लेंगे। आप अलग अलग कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे कि red yellow blue, same colour का भी इस्तेमाल करेंगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसको हम अच्छे से इसके साथ ज्वाइन कर देंगे इस तरह से। देखिए सभी में इस तरह से ज्वाइन कर लेना है एक एक करके। और ये देखिए इस तरह से हम तीन लीड यहाँ पे लगा देते हैं। अब ज्वाइंट हो जाने के बाद क्या करना है, इसको हम सोल्डरिंग करेंगे। सोल्डरिंग करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये बाद में स्पार्क करेगी। तो हमने सोल्डरिंग करके कंप्लीट कर दिया है। अब क्या करेंगे, इसको हम सबसे पहले टेस्टिंग कर लेते हैं सीरीज लैम्प से एक बार कंटिन्यूटी और इसका बॉडी शॉर्ट सर्किट। कंटिन्यूटी बिल्कुल सही है और बॉडी शॉर्ट सर्किट चेक कीजिए। अगर बल्ब जलती है तो मतलब बॉडी शॉर्ट है, या नहीं जलती मतलब सही है। तो यहाँ पे हमारा बॉडी सर्किट बिल्कुल भी नहीं है। अभी सबसे पहले यहाँ पे हमने आठा वाला कॉटन टेप यहाँ पे लगा लेंगे। उसके बाद इसके ऊपर स्लीपिंग ट्यूब डाल के इसको कवर कर देंगे। ये टेप डालने से जो लीड अगर हीट होगी तो आपकी स्लीपिंग ट्यूब नहीं जलेगी, इसलिए हम लगा रहे हैं। बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेगी। इस तरह से सभी लीड में लगा देना है। इसके बाद इसके ऊपर आपको स्लीपिंग ट्यूब डाल देना है मोटा टाइप का, आठ नंबर या दस नंबर लगा सकते हो। देखिए हमने यहाँ पे लगा के कंप्लीट कर दिया है और बहुत ही अच्छे से बैठ चुकी है। इस तरह से आपको बैठा देना है। अब इसको बिठाने के बाद हमने यहाँ पे लीड निकाल लिया है। इस तरह से इसको कॉटन टेप से हम इसको सिलाई कर देंगे और सिलाई करने के बाद आपको दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए हमने अच्छे से इसको सिलाई कर चुकी है और बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। इसी तरह से आपको भी करना पड़ेगा। तो आप इस तरह से करेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगी। और देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। इसको सिलाई करने के बाद बिल्कुल कंपनी का ओरिजिनल वाइंडिंग की तरह दिखने को लग रहा है। बैक साइड में भी देख सकते हो इस तरह से। अब दोस्तों अभी तक हमारा काम और भी बाकी है, जैसे कि इसको आप बार्निश चढ़ाएंगे और बार्निश चढ़ाने के बाद इसको आप धूप में चार से पाँच घंटा अच्छे से सुखाएंगे, जब तक ये ड्राई नहीं होती है इसको आप फिटिंग नहीं करेंगे। देखिए अभी आपको चेक करके दिखा देते हैं। तो हमारा दुकान में तो थ्री फेज़ कनेक्शन नहीं है, तो इसको हम बाहर लेके आया है एक दुकान पे। और यहाँ पे देखिए इस पर पावर सप्लाई हमने दे दिया है, मोटर घूम रहा है बहुत ही अच्छे से स्पीड में। कैमरा में आपको स्पीड पता नहीं चलेगी। और हमने डायरेक्ट थ्री फेज़ को इसका तीनों लीड में डायरेक्ट लगा दिया है। सिंपल सा कनेक्शन है।
और मोटर बिल्कुल अच्छे से वर्किंग कर रहा है, आप देख सकते हो। इसका तीनों फेज तीनों लीड में हमने डायरेक्ट इस तरह से लगाया है और इस तरह से लगाना है। देखिए किसी को भी कहीं पे भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से हमारा थ्री फेज़ का मोटर का वाइंडिंग बिल्कुल कंप्लीट हो जाती है। तो आई आपको वीडियो अच्छा लगा है, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल में नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई सवाल वगैरह हो तो मुझे कमेंट कीजिए, नहीं तो इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए।